तो आज हम बनाएंगे एक temperature converter program using H T M L and JavaScript. तो यहाँ पर मैं एक सैम्पल आपको दिखा रहा हूँ। अगर यूज़र ने ना कि कोई वैल्यू ऐड की, ना कि कोई यूनिट चूज़ किया, जैसे कि सेल्सियस या फिर फ़ारेनहाइट, तो दो एरर डिस्प्ले होगी, मस्ट एंटर अ वैल्यू और must select a unit for conversion. तो यहाँ पर लेट्स से मैं वैल्यू चूज़ करता हूँ हंड्रेड और उसको मुझे कन्वर्ट करना है सेल्सियस में। सो यहाँ पर कन्वर्ट होकर आ जाएगा thirty seven point seventy eight Celsius. तो इस पर हम वर्क करेंगे आज। So let's create a new H T M L file, index dot H T M L. ये आ गया बॉयलर प्लेट हमारा। टाइटल रख देते हैं टेम्प कन्वर्टर एंड uh, एक हेडिंग temperature converter program, और उसके बाद हमारा आएगा इनपुट बॉक्स जिसकी टाइप होगी टेक्स्ट और uh, उसकी आईडी लेट्स से वैल्यू, जहाँ पर यूज़र वैल्यू ऐड करेगा। उसके बाद यहाँ पर एक स्पैन मैं ऐड कर रहा हूँ जो कि एरर शो करेगा अगर यूज़र ने कोई वैल्यू नहीं एंटर की तो, तो उसका आईडी है नो वैल्यू और ये इनिशियली ब्लैंक होगा, राइट। फिर एक नॉर्मल लाइन डिस्प्ले करेंगे हम कि भाई select the unit to convert in. Next दो रेडियो बटन्स हम ऐड करेंगे, एक सेल्सियस के लिए और एक फ़ारेनहाइट के लिए। तो इनपुट टाइप रेडियो, यहाँ पर नेम इन दोनों के सेम होने चाहिए ताकि हम यूज़र दोनों में से किसी एक को ही सिलेक्ट कर सकें। अगर इनके नेम डिफरेंट होंगे तो ये दोनों यूज़र सेलेक्ट कर पाएंगे एक साथ। सो, उसका नाम लेट्स से है यूनिट और आईडी है, फर्स्ट बटन है सेल्सियस और नेक्स्ट है फ़ारेनहाइट। ओके, फिर है सिमिलरली जो यहाँ पर हमने किया नो वैल्यू, ऐसे ही नो यूनिट की एरर शो करने के लिए एक और स्पैन टैग और उसके बाद आएगा हमारा बटन कन्वर्ट और उसकी भी आईडी देनी पड़ेगी। लेट्स से उसकी आईडी है कन्वर्ट। तो इसको देखते हैं हम कैसे दिख रही है हमारी वेबसाइट। तो एज वी कैन सी यहाँ पर, वेट अ सेकेंड, हाँ, तो यहाँ पर ओके, ये बटन थोड़ा नीचे चाहिए मुझे और ये प्लेस होल्डर भी, मतलब इसको प्लेस होल्डर ऐड कर देते हैं। काफ़ी ब्लैंक दिख रहा है, अच्छा नहीं लग रहा है। तो यहाँ पर मैं प्लेस होल्डर ऐड करता हूँ, एंटर ए वैल्यू एग्जाम्पल ज़ीरो। हाँ, तो ये थोड़ा अच्छा दिख रहा है। और बटन को थोड़ा नीचे चाहिए मुझे, हाँ तो ये डिसेंट दिख रहा है। और उसके भी नीचे एक और पैराग्राफ टैग ऐड करना पड़ेगा जो कि डिस्प्ले करेगा हमारा आंसर। तो इसका आईडी है रिजल्ट, जो भी, जो कि अभी ब्लैंक होगा ऑब्वियसली। और at the bottom of the body tag मुझे ऐड करना है स्क्रिप्ट, जिसका नाम है let's say converter dot J S, जिसको हम बनाएंगे अभी। Converter dot J S. Keep in mind कि ये सेम डायरेक्टरी में आप क्रिएट करें। और यहाँ पर सबसे पहले एक लॉग स्टेटमेंट, स्क्रिप्ट वर्किंग मतलब कनेक्टेड हुई या नहीं उसको चेक करने के लिए। सो यहाँ पर हम जाएंगे, फिर इसमें इंस्पेक्ट एंड then console. तो एज you can see यहाँ पर मैसेज आ गया है स्क्रिप्ट वर्किंग, ऑसम। तो यहाँ पर हमारा HTML का सारा काम हो चुका है। अब हम सिर्फ javascript पर वर्क करना है। तो सबसे पहले हमें कुछ एलिमेंट्स चाहिए, उनको गेट कर लेते हैं। फॉर एग्जांपल सबसे पहले हम सेल्सियस रेडियो बटन को गेट करते हैं। तो Celsius is equals to document dot get element by I D, उसकी आईडी थी I think Celsius in the quotes, sorry. Hmm. Similarly same चीज़ हमें रिपीट करनी है फॉर फ़ारेनहाइट, और सेम चीज़ हमें रिपीट करनी है फॉर the result, फिर नो वैल्यू और no unit and for convert. इसके वेरिएबल का नाम हम बटन रखते हैं, आईडी तो कन्वर्ट ही है। ओके, तो ये छः एलिमेंट हमें गेट करने थे। उसके बाद हम दो फंक्शन डिफाइन करेंगे। एक फंक्शन होगा सेल्सियस में कन्वर्ट करने के लिए, तो टू सेल्सियस नाम का फंक्शन है जिसमें हम टेम्परेचर पास करेंगे, टेम्परेचर की वैल्यू, और उसकी तो फॉर्मूला होती है, आपको ऑनलाइन मिल जाएगी। मैंने I think copy paste करके रखी थी। तो this is the formula for Celsius conversion, और इसको हम डायरेक्ट रिटर्न कर देंगे, रिटर्न। सिमिलरली एक और फंक्शन क्रिएट करते हैं टू फ़ारेनहाइट, और उसमें भी हम रिटर्न कर देंगे उसकी फॉर्मूला।
ओके, तो ये हमारे दो फंक्शंस क्रिएट हो गए। अब हम बटन की फंक्शनैलिटी को राइट करेंगे। So button dot on click is equals to एक एनोनिमस फंक्शन यहाँ पर लिखना पड़ेगा। फर्स्ट चीज़ हमें क्या करनी है, तो फर्स्ट चीज़ हमें जो इनपुट में यूज़र ने वैल्यू एंटर किया है उसको गेट करना है। तो value is equals to document dot get element by I D, यहाँ पर उसकी आईडी थी आई थिंक वैल्यू। और एक और वेरिएबल मैं डिफाइन करता हूँ आंसर, जो कि हमारा आंसर स्टोर करेगा, राइट। उसके बाद अगर वैल्यू में कुछ भी एंटर नहीं किया यूज़र ने, मतलब कि value is equals to is equals to blank था, तो यहाँ पर मैं क्या करूँगा, जो नो वैल्यू वाली एरर थी उसको हमें शो करना है। तो no value dot inner H T M L is equals to यहाँ पर मस्ट प्रोवाइड ए वैल्यू, ऐसी एरर हम शो कर देंगे। एरर मतलब सिर्फ नोटिस बेसिकली। और नीचे हम हमारे वैल्यू को कन्वर्ट कर देंगे नंबर में, क्योंकि इनपुट बॉक्स हमेशा स्ट्रिंग वैल्यू को गेट करता है। ओके, नेक्स्ट हम डिफाइन करेंगे हमारी चेक बॉक्स की फंक्शनलिटी, रेडियो बॉक्स बेसिकली। तो अगर सेल्सियस सिलेक्टेड है, मतलब कि चेक्ड है, तो हमें कन्वर्ट करना है सेल्सियस में। तो आंसर इज इक्वल्स टू यहाँ पर टू सेल्सियस फंक्शन हम कॉल कर देंगे, जिसमें हमें पास करनी है हमारी वैल्यू। और यहाँ पर मैं एक, अ, टू लोकल स्ट्रिंग फंक्शन का यूज़ कर रहा हूँ, जिससे क्या होता है हम बेसिकली हमारे स्ट्रिंग को फॉर्मेट कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल यहाँ पर मैं लिख सकता हूँ कि स्टाइल, तो ये एक यूनिट है, तो जो, जो सेल्सियस में होता है ना वो एक डिग्री का सिंबल और कैपिटल सी, वो ऑटोमेटिकली यहाँ पर मैं unit is equals to Celsius लिखूँगा तो वो ऑटोमेटिकली आ जाएगा। और यहाँ पर मैं मिनिमम फ्रैक्शन डिजिट और मैक्सिमम फ्रैक्शन डिजिट्स भी डिफाइन कर सकता हूँ कि भाई अगर इवन वैल्यू इंटीजर है तो भी मुझे पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो तो चाहिए ही, और अगर पॉइंट के बाद बहुत सारे फ्रैक्शन डिजिट्स हैं तो भी मुझे सिर्फ दो ही चाहिए। और यहाँ पर अगर आपको ये स्क्रोल, हॉरिजॉन्टल स्क्रोल अच्छा नहीं लगता तो आप वर्ड रैप ऑन कर सकते हैं व्यू में जाकर, word wrap, right. Okay, else if अगर फ़ारेनहाइट चूज़ किया था यूज़र ने तो क्या करना है हमें, तो सेम चीज़ रिपीट करनी है। द ओनली डिफरेंस इज़ कि टू सेल्सियस की जगह हमें फंक्शन टू फ़ारेनहाइट को कॉल करना है। यहाँ पर आ जाएगा फ़ारेनहाइट। ओके, और इनमें से कोई भी अगर यूज़र ने चूज़ नहीं किया तो हमें नो यूनिट की एरर शो करनी है। तो no unit dot inner H T M L is equals to यहाँ पर लिखना है must provide, must select a unit for conversion. ये है हमारी एरर। ओके, तो यहाँ पर बेसिकली एक इश्यू हो गया था। फॉर एग्जांपल यहाँ पर अगर मैं इसको कन्वर्ट पर क्लिक करूँ तो ये ओनली वन एरर शो कर रहा है, राइट। तो इसका यहाँ पर हमने एक मिस्टेक कर दी लाइन 18 पर, यहाँ पर मुझे डॉट वैल्यू ऐसा लिखना पड़ेगा और फिर मैं इसको कन्वर्ट करूँ तो हाँ, दोनों एरर परफेक्टली हमें डिस्प्ले हो रही है। ओके, तो नेक्स्ट हमें क्या करना है, नेक्स्ट हमें हमारे आंसर को डिस्प्ले करना है। तो result dot inner H T M L is equals to यहाँ पर मुझे डिस्प्ले कर देना है हमारा आंसर। ओके, तो लेट्स से मैं यहाँ पर वैल्यू डालता हूँ हंड्रेड और सेल्सियस में, तो यहाँ पर देखिए परफेक्टली हमारा प्रोग्राम वर्क कर रहा है, लेकिन इसमें स्टिल बहुत सारे इश्यूज़ हैं। मान लीजिए मैंने यहाँ पर रिफ़्रेश किया और यहाँ पर कन्वर्ट किया तो ये देखिए अनडिफाइंड रिटर्न कर रहा है। क्यों ये अनडिफाइंड रिटर्न कर रहा है? क्योंकि हमने कोई भी चेक बॉक्स पर क्लिक नहीं किया, इसका मतलब ये एल्स पार्ट रन होगा। अब एल्स पार्ट में जब रन होगा तो आंसर वेरिएबल को कुछ भी असाइन नहीं हुआ है, तो आंसर वेरिएबल में बेसिकली अनडिफाइंड है वैल्यू, राइट। तो ऐसा डिस्प्ले ना हो इसलिए हमें क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर मुझे लिखना पड़ेगा कि if answer is equals to is equals to undefined, मतलब कि आंसर अभी तक डिफाइन नहीं किया गया है, तो result dot inner H T M L को कर दो ब्लैंक, ना कि अनडिफाइंड। तो यहाँ पर ब्लैंक। और अगर ऐसा नहीं है, मतलब आंसर वेरिएबल में कुछ है ऑलरेडी वैल्यू, तो result dot inner H T M L कर दो is equals to answer. Okay, एक और लास्ट इश्यू है हमारे पास। मान लीजिए किसी यूज़र ने यहाँ पर कन्वर्ट पर क्लिक किया, फिर उसने दो एरर पड़ी कि must provide a value, must select a unit, तो उन्होंने ऐड कर दी वैल्यू लेट्स से 19 और उसको कन्वर्ट कर दिया फ़ारेनहाइट में। तो यहाँ पर आप देखिए नीचे कन्वर्ट तो हो गया सेल्सियस में, व्हाट फ़ारेनहाइट चूज़ किया तो सेल्सियस में कन्वर्ट हो रहा है। Wow, wait a second, so Fahrenheit dot checked to Fahrenheit, okay okay normal issue है, यहाँ पर सिर्फ ये चेंज करता है फ़ारेनहाइट। <laughs> ओके दैट्स इट। हमारी फार्मूला तो परफेक्ट ही थी, मतलब 19 का कन्वर्जन फ़ारेनहाइट में वो परफेक्ट ही था। हाँ, तो हम कौन से इशू की बात कर रहे थे? देखिए मैंने यहाँ पर ये दो, दोनों एरर डिस्प्ले हुई, फिर लेट्स से यूज़र ने चूज़ कर दिया सेल्सियस और कोई वैल्यू पास कर दी लेट्स से 97, तो ये कन्वर्ट भी हो गया, लेकिन ये दोनों एरर जा नहीं रही है तो इसको हमें रिमूव करना पड़ेगा। सो, जैसे ही बटन पर कोई क्लिक करेगा तब इनिशियली हम एरर को रिमूव कर देंगे और फिर अगर एरर होगी तो वो तो डिस्प्ले हो ही जाएगी, लेकिन अगर नहीं होगी तो वो रिमूव होनी चाहिए। तो यहाँ पर मैं लिख दूँगा कि भाई no value dot inner H T M L is equals to blank कर दो और no unit dot inner H T M L भी ब्लैंक कर दो। ओके, तो यहाँ पर I think हमारा प्रोग्राम एकदम परफेक्टली रेडी हो चुका है। हम इसको चेक कर लेते हैं। देखिए यहाँ पर फर्स्ट एरर डिस्प्ले हुई और उसके बाद let's say हम चेक करते हैं कि 104 डिग्रीज फीवर में सेल्सियस में कन्वर्ट होता होता है 40 डिग्री और ये दोनों एरर भी रिमूव हो गई, राइट। और फिर अगर मैं मान लीजिए हमने यहाँ पर वैल्यू रिमूव कर दी तो आप देखिए मस्ट प्रोवाइड वैल्यू। अब यहाँ पर आप देखिए ये वैल्यू क्यों आ रही है, तो ये वैल्यू है ज़ीरो डिग्री की, इसीलिए मैंने प्लेस होल्डर में एग्जाम्पल ज़ीरो लिखा था क्योंकि ये बेसिकली ज़ीरो डिग्री कन्वर्ट होकर आ रहा है। ओके, और एक काम करते हैं हम, ये जो एरर मैसेजेस हैं उनके फॉन्ट कलर को हम रेड कर देते हैं इनलाइन स्टाइल एलिमेंट से। इसके लिए मैं नई स्टाइल शीट नहीं बनाने वाला। सो स्पैन में थे वो, हाँ यहाँ पर style colour red, okay same चीज़ कॉपी कर देते हैं हम नो यूनिट वाली एरर में। um, ये क्या हुआ, ओके हाँ डन। तो अब एरर जो होगी वो रेड फॉन्ट्स में डिस्प्ले होगी और कुछ नहीं। तो ये काफ़ी अच्छा दिख रहा है। I hope आपको ये प्रोग्राम समझ में आ गया होगा और, और कोई भी इश्यू अगर आपको इस प्रोग्राम में दिखे तो आप कमेंट्स कर सकते हैं, हम सॉल्व कर देंगे उसको भी। और आप उसको थोड़ा अच्छा डिज़ाइन भी कर सकते हैं सी एस एस से, राइट। Okay, thank you.